हल्की हल्की बारिश या फिर भर सर्दियों में अगर इस तरह के क्रिस्पी कुरकुरे पकोड़े या भजिया हों और साथ ही अदरक वाली चाय हो तो बात ही क्या है। तो चलिए फिर जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के यानी मध्यम आकार के प्याज लिए हैं, जिसे हमने छील कर इस तरह से लंबे लंबे टुकड़ों में काट लिया है। आप देख सकते हैं, इसमें डाल देंगे। और अब हम यहाँ पर डाल रहे हैं तीन बड़े चम्मच कच्ची अम्बी। आजकल सीज़न में है तो मैं ये डाल रही हूँ, अगर आपके पास ना हो या सीज़न में ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे भजिया का टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। कच्ची अम्बी की जगह आप अमचूर डाल सकते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई और थोड़ा सा नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ ही डालेंगे एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक चौथाई छोटी चम्मच ही अजवाइन को हम हाथ से इस तरह से क्रश करके डालेंगे ताकि इसके सारे फ्लेवर्स अच्छे से निकल कर आएँ। और अब हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच दरदरा कुटा हुआ ये साबुत धनिया है और साथ ही डालेंगे आधी छोटी चम्मच दरदरी कुटी हुई सौंफ। सौंफ और धनिया को आप हल्का सा क्रश करके डालेंगे तो इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आएगा। और अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम इन्हें हाथ से मिक्स करेंगे ताकि जो प्याज के स्लाइसेस जो आपस में जुड़े हुए हैं वो सब अलग हो जाएंगे। इस तरह से हल्का हल्का इसे क्रश करते जाएं ताकि सभी प्याज के लच्छे अलग हो जाएंगे। अब हम इसमें दो से तीन चम्मच हरा धनिया डाल देंगे बारीक कटा हुआ और इसे हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि नमक की वजह से प्याज और अम्बी में से थोड़ा सा पानी छूट जाएगा। और ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच अदरक लहसुन, जिसे हमने बिल्कुल बारीक ग्रेट किया हुआ है। आप चाहें तो पेस्ट भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें पाँच चम्मच भर के बेसन डाल देंगे। बेसन आप अपनी आवश्यकता अनुसार जैसा आपको ठीक लगे एक से दो चम्मच और डाल सकते हैं बाद में अगर आपको ज़रूरत लगे तो। साथ ही अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा डालने से इसमें ये भजिया क्रिस्पी तो बनेंगे ही, साथ ही टेस्टी भी ज़्यादा बनेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई छोटी चम्मच बेकिंग सोडा, और या जिसे खाने वाला सोडा या जिसे मीठा सोडा भी कहते हैं, और इसे डालकर हम मिक्स कर लेंगे। आप इसे या तो चम्मच से मिक्स करें और अगर हाथ से मिक्स कर रहे हैं तो हम इसे हल्के हाथों से मिक्स करेंगे, क्योंकि हमें इसे बहुत ज़्यादा आपस में जोड़ना नहीं है, थोड़ा सा खुला खुला ही रखना है इस मिक्सचर को। मुझे इसमें बेसन हल्का सा कम लग रहा है तो मैं इसमें एक चम्मच बेसन और डाल दूंगी और साथ ही इसमें मैंने एक छोटी चम्मच चाट मसाला और डाला है जो शूट करने से रह गया है, तो आप इसमें एक छोटी चम्मच चाट मसाला भी डाल लें और इसे भी हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। और ये मिक्सचर अब तैयार है। ये देखिए इस तरह से अगर मैं इसे बांध रही हूँ तो ये हल्का हल्का बंध रहा है, तो it means ये मिक्सचर बिल्कुल तैयार है फ्राई करने के लिए। अब हमने ऑयल पहले ही गरम कर लिया है कढ़ाई में। ऑयल मध्यम गरम होना चाहिए। हम इसमें एक से दो पिंच नमक डाल देंगे। नमक डालने से आप जो भी चीज़ फ्राई करेंगे वो ऑयल एब्जॉर्ब नहीं करती है। और अब हम इसमें ये भजिया डाल देंगे और इन्हें मीडियम फ्लेम पर फ्राई होने देंगे।
हमने काफ़ी सारी भजिया इसमें डाल दी हैं और अब जब ये नीचे से थोड़ी सी सिक गई हैं तो अब हम इन्हें पलट देंगे और दोनों साइड से हम इन्हें गोल्डन कलर आने तक सेक लेंगे। बस आप ध्यान रखें कि जब आप ऑयल में डालें तो ऑयल मध्यम गर्म होना चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा गर्म होगा तो भजिया इतनी क्रिस्पी नहीं बनेंगी और अगर कम गर्म ऑयल में आप भजिया डाल देंगे तो वो ऑयल एब्जॉर्ब कर लेंगी। और ये देखिए हमारी भजिया अच्छे से फ्राई हो गई है, अच्छे से इसके ऊपर गोल्डन कलर आ चुका है, तो ये रेडी है। और अब हम इन्हें पहले इस तरह से इस जाली पर निकाल लेंगे ताकि इसमें सारा एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाएगा और अब हम इसे टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे। और अब हम इसमें मिर्ची फ्राई कर रहे हैं। मिर्ची फ्राई करने के लिए पहले आप इसे बीच से इस तरह से काट लें, वरना ये ऑयल में जाकर फट सकती हैं। लेकिन फिर भी ये ऑयल में जाकर कई बार फट जाती है इस तरह से काटने के बावजूद भी, तो आप इस बात का बहुत ध्यान रखें। और ये हमने मिर्ची भी फ्राई कर ली है, तो अब हम इसे भी निकाल लेंगे। और लीजिए हमारी कांदा भजिया बनके तैयार है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, क्रिस्पी और कुरकुरे हैं और साथ ही चटपटे भी हैं। और मैंने इसे सर्व किया है अपनी मनपसंद चटनी के साथ। आप इसे अपनी मनपसंद चटनी के साथ बनाइए, खाइए और इन्जॉय करिए और मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिए कि आपको ये कैसी लगी। और अगर आपको हमारी recipes पसंद आती हैं तो हमारे चैनल Rita Arora Recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और पास ही लगे बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ ही आप हमें फेसबुक और INSTAGRAM पर भी ज्वाइन कर सकते हैं और नई नई recipes के लिए।